Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं पेंटिंग ब्रश के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस स्क्रीन के सामने में अलग अलग साइज़ के पेंटिंग ब्रश को लेके आया हुआ है और आज हम इनके बारे में बताने वाले हैं कि इनका यूज़ कहाँ पे किया जाता है और किस किस काम में किस किस साइज़ के पेंट ब्रश को यूज़ किया जाता है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सकें। लाइक एंड कमेंट करके बताएँ कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप जैसे कि देख पा रहे हैं कुछ ये इस तरह के अलग अलग साइज़ हमारे सामने में रखे हुए हैं। हम आपको इन्हें खोल के दिखा देते हैं कि किन किन साइज़ के हैं और इनमें किस किस क्वालिटी के पेंट ब्रश अवेलेबल हो जाते हैं। और हमने अलग से एक वीडियो और अपलोड करके रखा हुआ है जो कि अंबर कंपनी का ब्रश है। आप जैसे कि जानते ही है कि अंबर कंपनी के ब्रश को किस प्राइस से लिया जाता है और किस प्राइस में सेल किया जाता है, हमने उस वीडियो में आपको बता के रखा हुआ है। आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और जान सकते हैं कि उसकी प्राइस क्या होती है। चलिए हम इन्हें खोल लेते हैं और दिखा देते हैं आपको कि इनके साइज़ क्या क्या है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इसे खोल लिए हैं और ये कुछ इस तरह के बने हुए ब्रश है। काफ़ी सॉफ्ट है ये। ये देख सकते हैं आप, ये अलिस्को के हैं। 125 एम एम ब्रश है ये। ये देख पा रहे हैं आप, ये 100 एम एम ब्रश है। ये भी काफ़ी सॉफ्ट है और आप जान सकते हैं कि जितना सॉफ्ट ब्रश रहता है उतना अच्छा रहता है और वह ब्रश बार बार टूटते भी नहीं है, क्योंकि जितने सॉफ्ट ब्रश रहेंगे उतने ज़्यादा वह ज़्यादा घिसने वाले भी नहीं है। इसे आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह से यह भी काफ़ी सॉफ्ट है। ये देख सकते हैं आप, ये भी काफ़ी सॉफ्ट है। ये सारे जितने भी ब्रश है, ये जितने भी इनमें सामने की ओर लगे हुए ब्रश के पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, वो सारे एक ही टाइप से बने हुए हैं। ये इस तरह से आप देख सकते हैं। ये भी जो ब्रश है ये भी काफ़ी सॉफ्ट है। ये 38 एम एम है और ये 50 एम एम है।
ये जो देख पा रहे हैं आप ये ट्वेंटी फाइव एम एम है, जो कि इसे एक इंच ब्रश किया कहा जाता है। ये सवा इंच ब्रश है, जो कि अड़तीस एम एम कहलाता है। पच्चीस एम एम ब्रश एक इंच, अड़तीस एम एम ब्रश सवा इंच, और ये जो आप देख पा रहे हैं पचास एम एम ब्रश, ये आता है डेढ़ इंच। और ये जो देख पा रहे हैं आप, ये सौ एम एम का ब्रश, ये दो इंच ब्रश कहलाता है। और ये जो आप देख पा रहे हैं एक सौ पच्चीस एम एम का ब्रश, यह ब्रश आपको ढाई इंच ब्रश कहलाता है, ढाई इंच तीन इंच ब्रश है। और हम बता दें कि इनका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है। ये जो ब्रश दिखाई दे रहा है आपको 125 एम एम ब्रश, 100 एम एम ब्रश, इनका यूज़ हम घर में पेंटिंग, डेंटिंग पेंटिंग के लिए इसका यूज़ करते हैं। और ये जो देख पा रहे हैं आप, इनका भी यूज़ हम डेंटिंग पेंटिंग में करते हैं, जिससे कि अगर आप किसी धारियों को बना रहे हैं, धारियों में पेंटिंग को कर रहे हैं, अगर छोटी पेंटिंग को करना चाहते हैं तो इस ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। और ये भी ब्रश अगर आप गेट में पेंट कर रहे हैं या किसी वुड में पेंट कर रहे हैं, वुड प्राइमर कर रहे हैं, तो आप इन ब्रशों को यूज़ कर सकते हैं, जो कि पचास M M, thirty eight M M, अड़तीस एम एम और ये पच्चीस एम एम। आप इन तीनों ब्रश को छोटे काम और पतले कामों में इनका यूज़ कर सकते हैं। और ये जैसे कि हमने बताया आपको 125 एम एम और 100 एम एम ब्रश, आप इनका यूज़ डेंटिंग पेंटिंग के काम में भी कर सकते हैं। और अगर आप बड़े काम भी करना चाहते हैं डेंटिंग पेंटिंग के, तो आप इन्हें और इन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस आप समझ चुके होंगे कि ये इन ब्रशों का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इसी तरह की हार्डवेयर से रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि क्या-क्या हार्डवेयर टूल्स होते हैं और उनका कहाँ-कहाँ यूज़ किया जाता है। Thank you.